Hello friends, welcome to Affairs Cloud, we learn to lead. मेरा नाम विकास है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट Current Affairs डिस्कस करने वाले हैं March मंथ की बुक्स एंड ऑथर से रिलेटेड। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाके सब्सक्राइब कर दें, इस वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो के लिंक को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आप सबके लिए कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। हमारी एक ऐप है कैरियर्स क्लाउड के नाम से, जो आप प्ले स्टोर से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप प्ले स्टोर से एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं, इंस्टॉल करते हैं, आपके पास ऐसा पेज खुलेगा एक। उस पर आपको जाके अपनी गूगल आईडी से आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद ही जैसे ही आप लॉगिन करके अपनी एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो आपको एक विंडो ऐसी दिख जाएगी। इस विंडो में आपको देखेंगे तो आपको Current Affairs का एक सेक्शन दिखेगा। यहाँ पे आपको Current Affairs, इस पर क्लिक करते ही आप हमारे Current Affairs के सेक्शन में आ जाएँगे। हमारा Current Affairs का जो सेक्शन है, जो हम आपको कोर्स प्रोवाइड करते हैं एप्लीकेशन में, बहुत अच्छा कोर्स है। आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है। टू मैं आपको बता देता हूँ, ये कोर्स ऐसा है कि आपको कम से कम एक ही क्वेश्चन आप कम से कम चार से पाँच बार रिवाइज करेंगे, इतना हेल्पफुल रहने वाला है आपके लिए। देखते हैं हम आपको क्या प्रोवाइड करते हैं। हम आपको Current Affairs hindi में प्रोवाइड कर रहे हैं और हिंदी के साथ साथ हम इंग्लिश में भी प्रोवाइड करते हैं। जो कंटेंट होता है वो भी हिंदी में लिखा होता है। पहली चीज़, हम आपको डेली Current Affairs प्रोवाइड कर रहे हैं। डेली PDF मिलेगी आपको, डेली आपको क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में मिलेगा, ठीक है। आपको डेली के बीस क्वेश्चन मिलेंगे जिसको पढ़ के आप जिसकी अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं, और ये बहुत हेल्पफुल होता है रिवीजन में। क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे आपको Current Affairs के, Current Affairs format, question answer के फॉर्मेट में। फिर ऐसे ही आपको वीकली मिलेगा, जो आपके पूरे वीक के क्वेश्चंस, आप डेली क्वेश्चंस आपको PDF मिलेगी, उनमें से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उनका आपका एक तो क्विज हुआ करेगा हर वीक। पचास क्वेश्चन का क्विज बहुत होता है आपको, पचास क्वेश्चन वीक के मतलब सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गए। उसके साथ साथ क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में आपको हिंदी की ई बुक प्रोवाइड होगी, जिसमें आपको सारे पैराग्राफ वाइज या फिर एक क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में आपको सारे वीक के Current Affairs मिलेंगे। ऐसे ही फिर तीसरा हम आपको प्रोवाइड करेंगे मंथली PDF। PDF आपकी हिंदी में ही होगी, आपको टॉप हंड्रेड क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे, ठीक है। जो पूरे महीने के सौ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो आपको एक PDF प्रोवाइड की जाएगी, उसमें मिलेंगे। वो आपको क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में भी प्रोवाइड होंगे। तो आप देख रहे हैं हम आपको कितनी अच्छी चीज़, और ये आपका पूरा एक साल का कोर्स होता है। आपको दो कोर्स के ऑप्शन मिलेंगे, एक तो होगा फॉर वन ईयर, एक होगा फॉर टू ईयर। अगर आप न्यू एस्पिरेंट हैं, आपको मतलब अभी आपने प्रिपरेशन जस्ट स्टार्ट की है, तो I will suggest आप दो साल का कोर्स परचेज करें। बट आप एक रेगुलर एस्पिरेंट है और पढ़ रहे हैं तो आप एक साल का कोर्स भी परचेज कर सकते हैं।
इंपॉर्टेंट थिंग इसकी बात ये है कि हम आपको अलग बैंकिंग अवेयरनेस के भी क्वेश्चंस प्रोवाइड करते हैं। बैंक से रिलेटेड जो आपके क्वेश्चंस होंगे सब इसमें हम अपना कोर्स में कवर कर देते हैं। बहुत अच्छा कंटेंट होता है, कंटेंट में आपको कोई शिकायत नहीं होगी एंड डेली अपडेट होता है, आपको डेली PDF मिलेंगी, उसकी भी कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं आपको, ठीक है। इसके अलावा आप देखेंगे तो हम वेरियस एग्जाम्स की PDF भी प्रोवाइड करती हैं, जो आपको आगे क्वेश्चंस, आप आगे पेपर सॉल्व करने में बहुत हेल्प मिलेगी। अब कुछ क्वेश्चंस होते हैं जैसे कि कई सारे इंपॉर्टेंट डेज हो गए महीने के, फिर बुक्स और ऑथर्स, कौन सी बुक रिलीज हुई है, कौन सी ऑथर ने क्या बुक अभी पब्लिश की है, फिर उसके बाद इंडेक्सेस हो गए, रिपोर्ट्स हो गई, ठीक है, फिर कोई फेस्टिवल सेलिब्रेट किया गया है या कोई योजना आई है, तो ये काफ़ी सारे टॉपिक्स होते हैं। तो ये टॉपिक वाइज Current Affairs भी हम आपको 20 टाइप के PDF प्रोवाइड करते हैं, जिसमें 20 अलग-अलग टॉपिक्स होते हैं और ये आपको हर महीने अपडेट होती रहती हैं ये चीज़। तो सोचिए आपको कितना अच्छा क-, पैकेज मिल रहा है, कितना अच्छा कोर्स मिल रहा है, ठीक है। इसके अलावा देखो कितनी सारी चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं हम आपको। इसके अलावा स्टेट Current Affairs, हर स्टेट के Current Affairs भी आपको इंडिविजुअली प्रोवाइड होते हैं इसके साथ, ठीक है। तो देखिए हम आपके लिए कितनी मेहनत कर रहे हैं, आपको कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ सब्सक्राइब बटन दबाना है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है। इसके अलावा आप सभी फ्रेंड्स के लिए मेरी तरफ से एक गिफ्ट, जैसे ही आप पेमेंट करने वाले होंगे हमारी एप्लीकेशन में, वहीं पर आपको नीचे एक कोड डालने का ऑप्शन मिलेगा। अगर वहां पर आप Vikas10 कोड डालते हैं तो आपको सीधा 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। सिर्फ Vikas10 आपको कोड उसमें यूज करना है एंड मेरी तरफ से आप सभी के लिए एडिशनल 10% डिस्काउंट। तो जाइए जल्दी से हमारे कोर्सेज को देखिए एंड उसको परचेज कीजिए। तो आइए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, बुक्स एंड ऑथर से रिलेटेड जो क्वेश्चंस आपके पेपर में पूछे जा सकते हैं वो तीन क्वेश्चन बनते हैं। पहला, बुक का नेम आपको पता होना चाहिए। दूसरा, ऑथर का नेम आपको पता होना चाहिए, ठीक है, एंड तीसरा होता है पब्लिकेशन। इन तीनों के अलावा और कोई क्वेश्चन फ्रेम नहीं किया जा सकता आपकी बुक्स एंड ऑथर टॉपिक से। तो जो भी आप क्वेश्चंस पढ़ते हैं या फिर जो भी आप पढ़ रहे हैं टॉपिक, उसमें हमेशा बुक्स एंड ऑथर से याद रखिएगा name, author's name and publication, ये तीन चीज हमें हमेशा याद रख के चलनी है एंड इन तीन चीजों पे ही हम फोकस करने वाले हैं आज की वीडियो में। ऑलराइट, तो चलिए पहली बुक हम देखते हैं अनिंद्या दत्ता जी के द्वारा लिखी गई बुक। इसमें आपको याद रखना है कि इस बुक का जो नेम रहने वाला है वो है Advantage India the story of Indian tennis and ये पब्लिश की गई है वेस्टलैंड पब्लिकेशंस के द्वारा। ऑलराइट, तो अगर हम इसके बारे में कुछ डिटेल्स देखें, Anindya Dutta, a banker turned author, penned a new book titled Advantage India, the story of Indian tennis. ये बुक का नाम रहा, अनिंद्या द्वारा जी ये लिखी गई है। फिर Advantage India is a well research account of the journey of Indian tennis with a special section on doubles games and on women's tennis in India. The book is published by Westland Publications.
ऑल राइट, तो देखिए ऑथर का नेम अनिंद्य दत्ता, इनके द्वारा बुक जो लिखी गई है वो क्या है? वो है advantage India the story of Indian tennis. Alright, ये बुक का नेम है एंड ये पब्लिश किसके द्वारा की गई? Published by Westland Publications. Alright, तो अनिंद्य द्वारा जो बुक लिखी गई वो है advantage India the story of Indian tennis and ये वेस्टलैंड पब्लिकेशंस के द्वारा पब्लिश की गई। ठीक है, चलिए पहली हो गया हमारी बुक कंप्लीट। नेक्स्ट, फिर हमारी नेक्स्ट बुक रहने वाली है the mystery of the Parsi lawyer. ठीक है, the mystery of the Parsi lawyer, इनकी ऑथर कौन रहेंगे? वो है श्रबानी बासु जी। ठीक है, श्रबानी बासु जी इसके ऑथर रहेंगे और इसका जो पब्लिशिंग हाउस रहेगा वो है ब्लूम्सबरी पब्लिशिंग हाउस। ठीक, तो इसके बारे में अगर हम डिटेल्स देखें, बुक का नाम क्या है? The mystery of the Parsi lawyer, Arthur Conan Doyle, George Edalji and case of the foreigner in the English village. ये पूरा नाम रहा। मेन फोकस रहेगा आपका the mystery of the Parsi lawyer पे। फिर ऑथर किसके द्वारा की गई? श्रबानी बासु जी के द्वारा करी गई। ठीक, पब्लिशिंग हाउस क्या रहेगा? Bloomsbury publishing house. तो the mystery of the Parsi lawyer, ये जैसे मैं साथ साथ लिख रहा हूं ना, ये चीज आपको भी साथ साथ लिखनी चाहिए एंड नोट प्रिपेयर करके चलिए। बहुत इंपॉर्टेंट ऑथर्स हैं आज के हमारे ये। ठीक है, तो किनके द्वारा? श्रबानी बासु जी के द्वारा ये लिखी गई एंड पब्लिशिंग हाउस रहेगा Bloomsbury publishing house. Alright, ये आपका पब्लिशिंग हाउस रहा। ऑलराइट, तो चलिए नेक्स्ट बुक की तरफ। नेक्स्ट बुक है जो बाइडन के ऊपर, जो कि अमेरिकन प्रेसिडेंट बने अभी रिसेंटली। अब पूछा गया है कि पूछा जाएगा इसमें से कि ऑथर का नाम क्या रहेगा। ऑथर है Evan Osnos and publishing house कौन सा है? ब्लूम्सबरी पब्लिशिंग हाउस ही। ठीक है, द नेशनल बुक अवार्डी और national book winner Evans Osnos has authored the book Joe Biden American Dreamer. It is a biography of American President Joe Biden, जो कि उनकी पर्सनल और पब्लिक लाइफ दोनों के बारे में बताता है। The book is published by Bloomsbury Publishing House. Next question इससे क्या बन सकते हैं? देखिए इससे तीन क्वेश्चन तो आपके फ्रेम होंगे ही होंगे कि बुक का नाम क्या है? बुक का नाम है जो बाइडन की बायोग्राफी है, ये पहली चीज। अरे अरे जो बाइडन, ठीक है, जो बाइडन की ये बायोग्राफी आ गई। इसका नाम क्या है? अमेरिका, अमेरिकन ड्रीमर। ठीक है, बुक का नाम हो गया ये आपका। लिखी किसके द्वारा गई है? ये लिखी गई है इवेन ओस्नोस के द्वारा।
ठीक, दो क्वेश्चन तीसरा हो गया आपका ब्लूम्सबरी पब्लिशिंग हाउस का। एक अलग क्वेश्चन इससे फ्रेम किया जा सकता है, पूछा जाएगा कि जो बाइडन के ऊपर एक बायोग्राफी लिखी गई उसका नाम बताइए, वो नाम क्या है? जो बाइडन अमेरिकन ड्रीमर। पूछा जा सकता है कि लिखी किसके द्वारा गई है, फिर ऑथर का नाम हो गया इवन ऑस्नोस। ठीक, चलिए वेरी गुड, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट बुक है हमारी artificial intelligence and the future of power, five battle ground इसको बोला गया। I repeat, intelligence, artificial intelligence and the future of power. ये बुक आपकी किन के द्वारा लिखी गई? राजीव मल्होत्रा के द्वारा। एंड जो पब्लिशिंग हाउस रहने वाला है वो है आपका Rupa publishing house. Artificial intelligence and the future of power किन के द्वारा लिखी गई ये बुक? ये लिखी गई है राजीव मल्होत्रा जी के द्वारा। एंड जो पब्लिशिंग हाउस रहेगा क्या रहेगा? Rupa publishing house. Alright, ये तीन चीज इसमें इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, राजीव मल्होत्रा, रूपा पब्लिशिंग हाउस और बुक का नाम रहा AI and the future of power. Next, next book रहने हम वाली है हमारी the autobiography of Abdul Ghaffar Khan ji, जिनको फ्रंटियर गांधी भी बोला जाता है। ठीक है, इनकी ऑटोबायोग्राफी अब इंग्लिश में रीपब्लिश की गई है। ये इंपॉर्टेंट है कि क्वेश्चन पूछा जाएगा कि फ्रंटियर गांधी जी की, जिनको फ्रंटियर गांधी कहा जाता है, किनको? पहला क्वेश्चन तो यही हो गया आपका जीएस का कि अब्दुल गफ्फार खान को कहा जाता है। फिर बोला जाएगा कि इनकी बुक को अब इंग्लिश में ट्रांसलेट करके वापस से पब्लिश किया गया किन के द्वारा। ठीक है, ये क्वेश्चंस फ्रेम किए जाएंगे। तो देखिए, the autobiography of Khan Abdul Ghaffar Khan, इनको फ्रंटियर गांधी के नाम से ये फेमस थे बहुत, और and fondly known as Bacha Khan और बादशाह खान। मेन क्वेश्चन रहता है आपका फ्रंटियर गांधी से ही, आपके पेपर में भी पूछा जा सकता है जीएस का क्वेश्चन कि किन को बोला जाता है। फिर द फ्रंटियर गांधी, इनकी एक जो ऑटोबायोग्राफी थी the frontier Gandhi my life and struggle, it set to publish in English by the publishing house Roli books. Roli books के द्वारा यह आपका पब्लिश किया जाएगा, किसमें? इंग्लिश में, इन इंग्लिश में ट्रांसलेट की जाएगी इनकी ऑटोबायोग्राफी को। ठीक है, फिर this will be the first autobiography in English. The book was translated by English, uh, translated into English by Imtiaz Ahmad Sahibzada from Pakistan civil servant and author. तो मेन चीज आपको याद रखने की ये नहीं है कि किन के द्वारा ट्रांसफर ये की गई है, बट फिर स्टिल भी आपको एक सेफ साइड पे चलने के लिए ये भी नाम याद रखिएगा, इम्तियाज अहमद साहिबजादा। ठीक है, इन्होंने क्या करा था, जो अब्दुल खान अब्दुल गफ्फार खान की जो ऑटोबायोग्राफी थी उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया। ऑलराइट, एंड इसको पब्लिश किसने किया गया है? वो किया गया है रोली बुक्स, या फिर जो पब्लिकेशन पूछा जाएगा वो है रोली बुक्स पब्लिकेशन हाउस के द्वारा ये इंग्लिश में पब्लिश की गई। और इंग्लिश में इसको ट्रांसलेट किसमें, किसने, किस पर्सन ने किया था, वो है इम्तियाज अहमद साहिबजादा के द्वारा। ठीक है, तो इनको और दूसरा क्वेश्चन क्या कि अब्दुल खान गफ्फार को फ्रंटियर गांधी भी बोला जाता है।
नेक्स्ट हम बात करेंगे dynasty to democracy the untold story of Smriti Irani triumph. ये बुक का अभी इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया है किनके द्वारा? अनंत विजय के द्वारा, और ये रिसेंटली अभी पब्लिश की जाएगी। Alright, I repeat, dynasty to democracy वो the untold story of Smriti Irani triumph, ये बुक का इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया है। क्वेश्चन वो पूछा जाएगा आपसे कि इंग्लिश में ट्रांसलेट किन के द्वारा करा गया डायनेस्टी टू डेमोक्रेसी के, ठीक है, ये है अनंत विजय जी। ऑलराइट, तो इनके बारे में अगर हम पढ़ें, और एक चीज याद रखना, ये जो बुक है ना, ये ट्रांसलेशन है, हिंदी बुक थी एक अमेठी संग्राम, उसका इंग्लिश वर्जन ट्रांसलेट करके अनंत विजय जी ने इनका dynasty to democracy the untold story of Smriti Irani triumph नाम रखा गया। ठीक है, तो देखिए वेस्टलैंड पब्लिकेशन के द्वारा पब्लिश की जाएगी। Announce the release of English translation of Anant Vijay book, जिसका नाम है dynasty to democracy the untold story of Smriti Irani triumph. ठीक है, और जो इसका हिंदी बुक का नाम है वो है अमेठी संग्राम। और the English translation is also done by किसने के द्वारा करी गई? ये है अनंत विजय जी के द्वारा। तो इंपॉर्टेंट चीज क्या हो गई, वेस्टलैंड पब्लिकेशन के द्वारा पब्लिश की जाएगी। कौन सी book? Dynasty to democracy the untold story of Smriti Irani triumph. ये इंग्लिश वर्जन है किस बुक का? अमेठी संग्राम का, जो कि हिंदी में थी। एंड ये ट्रांसलेट किसके द्वारा करी गई इंग्लिश में? वो की गई अनंत विजय के द्वारा। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट बुक है Karunanidhi a life. I repeat, Karunanidhi एक अ लाइफ, ये बुक का टाइटल है, जिनके ऑथर हैं ए एस पनीर सेल्वम जी। ठीक है, आई रिपीट, अगली बुक है हमारी करुणानिधि अ लाइफ, इनके ऑथर हैं ए एस पनीर सेल्वम जी। आप इनको पिक में देख सकते हैं, इस पिक्चर में ये है ए एस पनीर सेल्वम जी। ठीक है, फिर readers editor at Hindu A S Panneerselvam ji authored a new book title Karunanidhi a life. ये आपके पनीर सेल्वम जी ये क्या है? एडिटर है हिंदू पे, हिंदू पेपर पे आपके। The book about the eight decade political career of Muthuvel Karunanidhi, जो कि करुणानिधि अ लाइफ बोला गया है, इसकी बुक का नाम किसको डेडिकेट किया गया है ये book? Eight decade political career, मतलब इतना पॉलिटिकल कैरियर जो उनका था, किनका? मुथुवेल करुणानिधि का, उनसे रिलेट करके। The foreword of the book was written by N Ram, former editor in the chief of Hindu. The book was published by Penguin Viking. Publishing house कौन सा है? पेंगुइन वीकिंग का। बुक का नाम क्या है? करुणानिधि अ लाइफ। ऑथर कौन है इसके? वो है आपके ए एस पनीर सेल्वम जी। तीन चीज हो गई इंपॉर्टेंट, यही आपसे पूछा जाएगा। अगर इस बुक के बारे में कुछ और चीज देखें, the book is about Karunanidhi, the writer turned politician who served as the chief minister of Tamil Nadu for five terms.
फिर the book features his controversial political career as the regional leader and his contribution to the Tamil history, literature and culture. So I repeat, देखिए बुक का नाम सबसे पहले क्या है? बुक का नाम है करुणा नदी, अ, करुणानिधि अ लाइफ, ठीक है। ये किन के ऊपर है? ये एक पॉलिटिशियंस के ऊपर है जो आपके क्या थे, पहले एक पॉलिट-, राइटर थे, फिर उनको क्या बना, बन गए वो पॉलिटिशियन टर्न हो गए, कहाँ के? तमिलनाडु के। फिर वो चीफ मिनिस्टर बने 5 टर्म्स के लिए। ऑलराइट, उन पे बेस्ड है लाइफ, अ, उन पे बेस्ड है ये बुक। फिर पूछा जा सकता है कि बुक का पब्लिशिंग हाउस कौन सा है, किसके द्वारा पब्लिशिंग की गई? ये पब्लिश की गई पेंगुइन वीकिंग के द्वारा पब्लिश की गई। एंड इनके ऑथर कौन रहे? वो है A S Panneerselvam ji. Alright, ऐसा आप बुक में प-, इस पिक्चर में देख सकते हैं, A S Panneerselvam ji, Karunanidhi a life का ऑथर। चलिए नेक्स्ट के ऊपर, नेक्स्ट बुक हम बात करेंगे my life in full work family and our future. ये बुक का नाम है और इस बुक की ऑथर रहने वाली है इंदिरा नूई जी। आप इनको पिक्चर में देख सकते हैं। पद्मा भूषण अवार्डी रह चुकी हैं ये, मतलब इनको पद्मा भूषण से सम्मान, सम्मानित किया गया है इंदिरा नूई को। ये क्या है? ये फॉर्मर सीईओ है पेप्सिको की। Is set to publish her memoir title my life in full work family and our future. फिर पब्लिशिंग हाउस की बात करें तो कौन है? पोर्टफोलियो बुक्स। ऑलराइट, तो तीन चीज कौन सी हो गई? इंदिरा नूई ऑथर हो गई, कौन सी बुक की? My life in full work family our future. And इसका पब्लिशिंग हाउस कौन सा है? वो है पोर्टफोलियो बुक्स। ऑलराइट, तो और याद रखिएगा इंदिरा नूई से इंपॉर्टेंट चीज कि पद्मा भूषण अवार्डी है, इन्हें पद्मा भूषण से सम्मानित किया जा चुका है। और ये क्या है? फॉर्मर सीईओ है किसकी? पेप्सिको कंपनी की। तो आप इनको पिक्चर में एक बार फिर देख सकते हैं, ये है इंदिरा नूई जी, पद्मा भूषण से इन्हें सम्मानित किया जा चुका है। ये सीईओ रह चुकी हैं पेप्सिको की। एंड इनकी बुक का नाम जो अभी इन्होंने लिखी है वो है my life in full work family and our future. Alright, चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट बुक है हमारी dawn under the dome. I repeat, dawn under the dome. Dawn क्या होता है? सांझ, जैसे शाम हो गई, डॉन अंधेरा होने वाला है, डॉन। तो डॉम क्या हो गया? डॉम आप इसको देख सकते हैं, ये डॉम है, ठीक है। Dawn under the dome book का नाम है। ये लिखी किसके द्वारा गई? स्वाति पांडे एंड अर्चिता मुखर्जी के द्वारा ये बुक लिखी गई है। I repeat, dawn under the dome लिखी गई है स्वाति पांडे एंड अर्चिता मुखर्जी के द्वारा, ठीक। तो इससे क्वेश्चन क्या बन सकता है, ये देखते हैं। देन अगर हम इसकी बात करें, ये बुक रिलीज किसके द्वारा की गई है? ये गवर्नर ऑफ महाराष्ट्र के द्वारा ये बुक रिलीज की गई। एंड इसकी खास बात यह है कि ये ई बुक है, ठीक है। मतलब आपकी एक होता है कि पेपर बेस्ड बुक होना, एक होता है आपकी उसको PDF फॉर्मेट में अपने कंप्यूटर में, जैसे हम आपको नोट्स प्रोवाइड करते हैं तो हम आपको PDF फॉर्मेट में प्रोवाइड करते हैं, तो वो आपके ई नोट्स हैं। ऑलराइट, तो, तो जो गवर्नर रहे जिन्होंने इस बुक को पब्लिश किया वो है भगत सिंह कोश्यारी जी। ये गवर्नर हैं महाराष्ट्र के। इनके द्वारा जो ई बुक पब्लिश की गई वो थी डॉन अंडर द डॉम। ये बुक बेस्ड है हिस्ट-, अ, मुंबई की जनरल पोस्ट ऑफिस पे की बिल्डिंग के ऊपर, उसकी हिस्ट्री पर ये बेस्ड है, ठीक है। फिर पूछा जा सकता है कि ऑथर कौन रहे इस बुक के, तो दो ऑथर थे, दो राइटर थे, कौन? स्वाति पांडे और आपके ऑर्चिडा मुखर्जी, ठीक है। तो हो गए तीन चार क्वेश्चन इसमें। पब्लिशिंग हाउस कौन सा हुआ आपका, कौन पब्लिशिंग हाउस आपकी गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र ही होगी कि उनके द्वारा ये बुक पब्लिश की गई। फिर बुक का नाम Don under the dome, publishing house government of Maharashtra या गवर्नर ऑफ महाराष्ट्र कह सकते हैं। एंड ये बुक की ऑथर दो थे, वो है स्वाति पांडे एंड आपका ऑर्चिडा मुखर्जी। क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है डिफरेंट फॉर्म में कि हिस्ट्री ऑफ मुंबई की जनरल पोस्ट ऑफिस बिल्डिंग की हिस्ट्री पर एक बुक रिलीज हुई थी रिसेंटली, वो क्या थी? तो आप ये भी लाइन जरूर से याद रखिएगा, पूछे जाने के चांस है कि history of Mumbai general post office building की हिस्ट्री पर एक बुक रिसेंटली रिलीज की गई, ई बुक फॉर्मेट में रिलीज की गई गवर्नर ऑफ महाराष्ट्र के द्वारा, उस बुक का नाम क्या था? वो है आपका डॉन अंडर द डॉन। तो ये याद रखने की चीज है बिल्कुल, डॉन अंडर द डॉम। और ये किसकी हिस्ट्री को सिग्निफाई कर रहा है? History of GPO building Maharashtra, ठीक है। इसीलिए महाराष्ट्र की बिल्डिंग की हिस्ट्री से रिलेटेड है, इसीलिए गवर्नर ऑफ महाराष्ट्र ने इस बुक को रिलीज किया, ठीक है, उन्होंने ही इसको लॉन्च किया इस बुक को। तो आप देख सकते हैं don under the dome. Next, next पर चलते हैं। नेक्स्ट है अंडरटो। जानवी बारुआ जी के द्वारा इस बुक को ऑथर किया गया, Undertow. Jahnavi Barua, Bangalore based author, has released her third novel titled Undertow. The story of novel is set in Assam, which touches on the various themes like home, family, self-love and author and others. The book was published by Penguin Viking. तीन चीज कौन सी है देखिए, जानवी बारुआ जी ऑथर हैं, बुक का नाम अंडरटो है एंड पब्लिशिंग हाउस क्या है, पेंगुइन वीकिंग। ऑलराइट, तो ऑथर जानवी बारुआ जी, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन, बुक का नाम याद होना चाहिए, अंडर टो। तीसरी चीज, पब्लिशिंग हाउस क्या है, पेंगुइन वीकिंग। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट। नेक्स्ट हम बात करेंगे जो बुक है वो है the pain free mindset, 7 steps to taking control and overcoming chronic pain. I repeat, The pain free mindset, book का टाइटल ये है, याद होना चाहिए, द पेन फ्री माइंडसेट। किनके द्वारा लिखी गई ये बुक? डॉक्टर दीपक रविंद्रन के द्वारा। I repeat, doctor Deepak Ravindran के द्वारा ये बुक लिखी गई। एंड जो बुक का टाइटल रहेगा वो है द पेन फ्री माइंडसेट। ठीक है, डॉक्टर दीपक रविंद्रन के द्वारा ये क्या है? Lead of pain therapy at Royal Berkshire Hospital. इनके द्वारा यूनाइटेड किंगडम से ये बिलोंग करते हैं। Royal Berkshire Hospital United Kingdom में है, वहां के ये डॉक्टर हैं डॉक्टर दीपक रविंद्रन। इनके द्वारा जो बुक लिखी गई वो है the pain free mindset, seven steps to taking control and overcoming chronic pain. इस बुक को पब्लिश किसके द्वारा करा गया? वो है वर्मिलियन के द्वारा इसको पब्लिश किया गया। ये इम्प्रिंट है पेंगुइन हाउस का। ठीक है, मेन चीज तीन कौन कौन सी हो गई? डॉक्टर दीपक रविंद्रन, ठीक है, नाम ऑथर का, फिर बुक का नाम the pain free mindset, seven steps to taking control and overcoming chronic pain दूसरा, फिर पब्लिशिंग हाउस कौन सा है? वर्मिलियन। वर्मिलियन ये क्या है? इम्प्रिंट ऑफ पेंगुइन, मतलब इम्प्रिंट ऑफ पेंगुइन हाउस का ही ये आपका पार्ट है, वर्मिलियन। ऑलराइट, तीन चीज हो गई याद। चलिए नेक्स्ट बुक। इन तीन चीज के अलावा क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा आपसे। अगर आपको ये तीन चीज याद है पर्टिकुलर नॉवल की या बुक की, तो आप जो भी क्वेश्चन इससे रिलेटेड आएगा ना बुक्स एंड ऑथर से, आप वो चुटकी में निकाल लेंगे, इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। नेक्स्ट अर्जुन सुब्रमण्यम के द्वारा एक बुक लिखी गई फुल इंडिया वॉर स्पेक्ट्रम, जो कि 1972 से लेके 2020 तक के रिलेटेड है। उसमें सब कुछ आपकी हिस्ट्री प्रोवाइड की गई, जो जो लड़ाइयां हुई हैं इंडिया की। फुल इंडिया वॉर स्पेक्ट्रम, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, फुल स्पेक्ट्रम के नाम से भी आ सकता है, तो याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, इस बुक को इंपॉर्टेंट मार्क करके चलिए। ठीक है, फुल स्पेक्ट्रम इंडिया वॉर्स 1972 से उन्नीस सौ, दो हज़ार बीस तक। फुल स्पेक्ट्रम इंडिया वॉर्स 1972-2020 तक is the book authored by retired air vice marshal Arjun Subramaniam ji. ये क्या है आपके रिटायर्ड एयर वाइस मार्शल रह चुके हैं doctor Arjun Subramaniam ji. Is about the war and conflict in contemporary of India over the past five decades which was published by Harper Collins India. ठीक है, किसके बेस्ड है? जैसा नाम ही सजेस्ट कर रहा है कि इंडिया वॉर्स 1972 से 2020, इंडिया की जो जो लड़ाइयाँ हुई, कंफ्लिक्ट्स हुए हैं, उस पर बेस्ड ये किताब है पिछले पांच डेकेड की। ठीक है, तीन चीज देखते हैं। फुल स्पेक्ट्रम इंडिया वॉर्स 1972 से 2020 बुक का नाम हो गया। लिखी किसके द्वारा गई, ऑथर कौन है? डॉक्टर अर्जुन सुब्रमण्यम। ठीक है, दूसरी चीज हो गई। तीसरी चीज क्या है कि पब्लिशिंग, पब्लिशिंग हाउस कौन सा है? यह है Harper Collins India. Harper Collins India के द्वारा इस बुक को पब्लिश करा गया। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट।
नेक्स्ट बुक है कैथरीन हेहो के द्वारा लिखी गई saving us. I repeat, Katharine Hayhoe के द्वारा बुक लिखी गई है सेविंग अस। आप इसका, अ, कवर देख सकते हैं बुक का, saving us a climate scientist case for hope and healing in a divided, divided world. I repeat, saving us title है main, the a climate scientist case for hope and healing in a divided world book हो गई आपकी, किसके द्वारा? कैथरीन हेहो के द्वारा लिखी गई है। फिर कैथरीन हेहो ये क्या है? ये आपकी चीफ साइंटिस्ट है एट द नेचर कंजर्वेंसी। इनके द्वारा जो ऑथर की गई, बस आपको इसका ऑथर का नाम कैथरीन हेहो और बुक का नाम याद रखना है, इसमें पब्लिशिंग हाउस लिखने की जरूरत नहीं है याद रखने की। तो Katharine Hayhoe and saving us a climate scientist case for hope and healing in a divided world. तो दो चीज, कैथरीन हेहो और दूसरा बुक का नाम saving us a climate scientist case for hope and healing in a divided world. Alright, चलिए नेक्स्ट। नेक्स्ट आपको याद रखनी जो बुक है वो है battle ready for the twenty first century. I repeat, battle ready for twenty first century. ये बुक एडिट की गई ए के सिंह एंड नरेंद्र कुमार जी के द्वारा। ऑलराइट, इसके बारे में अगर हम कुछ पढ़ें और जो रिलीज की गई है ये बुक इंपॉर्टेंट इस रीजन की वजह से भी बन जाती है क्योंकि इस बुक को रिलीज किया था बिपिन रावत जी के द्वारा, जो कि हमारे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं। ठीक है, तो देखिए इस बुक से रिलेटेड कितने क्वेश्चन बनते हैं। ये बुक क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जनरल बिपिन रावत जो कि हमारे सीडीएस हैं उनके द्वारा एक बुक को रिलीज किया गया था, उस बुक का नाम बताओ। बुक है battle ready for the twenty first century, book का नाम हो गया। ठीक, रिलीज किसके द्वारा की गई? Chief of defence staff Bipin Rawat ji के द्वारा। ऑलराइट, एंड इसको एडिट किसके द्वारा किया गया था? The book was co edited by किनके द्वारा? A K Singh lieutenant governor and Narendra Kumar ji के द्वारा। तो तीन चार नाम याद रखने के हैं इसमें कि हमारे chief of defence staff Bipin Rawat ji के द्वारा बुक को रिलीज किया गया जो कि है battle ready for twenty first century. और इस बुक के जो ऑथर रहेंगे वो कौन है? वो है नरेंद्र कुमार एंड ए के सिंह। इन्होंने को एडिट किया, मतलब को एडिटर है इस बुक के। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट। नेक्स्ट हम बात करेंगे एस्केप्ड की, the story of Indian fugitives in London. इस बुक को ऑथर रहने वाले हैं दो, जो कि हैं Danish Khan and Ruhi Khan. Alright, escaped नाम से याद रखिएगा, the true stories of Indian fugitives in London. Author रहने वाले हैं Danish Khan and Ruhi Khan. Alright, इसके बारे में अगर हम देखें कि the book title escape true stories of Indian fugitives in London, authored by Danish Khan and Ruhi Khan. The book features 12 high profile cases where the guilty party has escaped to England. Book को रिलीज किसने किया था? वो रिलीज किया है पेंगुइन ईबरी प्रेस के द्वारा। तो दो तीन चीज हो गई याद रखने की, देखते हैं वापस से। पहली चीज याद रखने की नाम नॉवेल का, फिर रिलीज किसके द्वारा की गई? रूही खान एंड दानिश खान के द्वारा, ये आपके ऑथर हैं। एंड जो पब्लिशिंग हाउस रहने वाला है वो है आपका Penguin Ebury Press. Name escaped याद रखिएगा, ठीक है। बुक का नेम, ऑथर आपके दो हैं इसमें, कौन कौन? Danish Khan and Ruhi Khan. All right, and इसकी जो पब्लिशिंग हाउस रहने वाला है वो है पेंगुइन ईबरी प्रेस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे names of the women by Jeet Thayil ji. Names of the women इस बुक की ऑथर रहने वाली हैं जीत थाइल जी, ठीक है। इसके बारे में अगर हम देखें कि कौन-कौन सी चीज याद रखनी है, name Jeet Thayil, author, book का नाम name of the women and author का नाम तो हम देख ही चुके हैं। पब्लिशिंग हाउस कौन सा होगा? पेंगुइन बुक्स। हो गई तीन चीज। जीत थयाल जी के द्वारा जो बुक का ऑथर की गई वो है नेम ऑफ द वीमेन, या फिर क्वेश्चन आएगा कि नेम ऑफ द वीमेन के ऑथर कौन है? जीत थाइल जी। एंड इस बुक को पब्लिश किस पब्लिशिंग हाउस के द्वारा किया गया वो है पेंगुइन बुक्स के द्वारा। ऑलराइट, आप इस बुक का कवर देख सकते हैं, ये है नेम ऑफ द वीमेन। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे 1232 मतलब 1232 kilometre the long journey home. इस बुक का टाइटल रहेंगे, ओ ये बुक का टाइटल है 1232 kilometre the long journey home. इस बुक के ऑथर रहने वाले हैं विनोद कापरी जी। आई रिपीट, इस बुक के ऑथर रहने वाले हैं विनोद कापरी जी और टाइटल है 1232 kilometre the long journey home. पूछा जाएगा ये क्वेश्चन आपसे, ठीक है। चलो इसमें देखते हैं तीन चीज, फिर से वही तीन चीज देखनी है। पहली चीज, विनोद कापरी जी इसके ऑथर हो गए, बुक का नाम 1232 kilometre the long journey home. दूसरी चीज हो गई, पब्लिशिंग हाउस कौन सा है? Harper Collins India, Harper's Collins India आपका publishing house. Vinod Kapri ji author, book 1232 kilometre the long journey home. और तीसरी चीज हो गया आपका पब्लिशिंग हाउस जो कि है हार्पर्स कॉलिन इंडिया, ठीक है। तीन चीज हो गई। चलिए नेक्स्ट पे, नेक्स्ट हम बात करेंगे इंक्रीमेंटल टू एक्सपोनेंशियल। बुक का नाम है incre from incremental to exponential. I repeat, from incremental to exponential, ये आपके बुक का नाम है। और इस बुक की जो ऑथर रहने वाले हैं वो है तीन, एलेक्सा सालवेकर, इस्माइल आमला जी एंड विवेक वाधवा। ये तीन आपके इसके ऑथर रहने वाले हैं, जिसका नाम है बुक का फ्रॉम इंक्रीमेंटल टू एक्सपोनेंशियल। अगर हम इसके बारे में कुछ चीज पढ़ें कि the book title from incremental to exponential, how large companies can see the future and rethink innovation, ये टोटल बुक का नाम है, लेकिन जो मेन चीज आपको याद रखनी है वो है फ्रॉम इंक्रीमेंटल टू एक्सपोनेंशियल। तीन ऑथर रहने वाले हैं विवेक वाधवा, इस्माइल आमला एंड एलेक्स साल, सालकेविकर, ठीक है। ये आपके तीन रहेंगे ऑथर। एंड इस बुक के जो पूछा जाएगा कि पब्लिशिंग हाउस कौन सा है वो है बैरेट कोहलर पब्लिशर्स। ऑलराइट, तीन चीज कौन सी हो गई फिर से देखें, from incremental to exponential book का नाम हो गया, फिर ऑथर कौन है इसके? विवेक वाधवा, विवेक वाधवा, इस्माइल आमला एंड एलेक्स साल्केवर। ठीक, ये तीन ऑथर हो गए। एंड पब्लिशिंग हाउस कौन सा है? बैरेट कोहलर पब्लिशिंग हाउस। अगर बुक के बारे में पढ़ें तो the book rethinks modern innovation, the book explores the opportunity legacy companies to create new market. मतलब कंपनीज का वर्क कैसे करती हैं, वो कैसे इनोवेशन फील्ड में जाती हैं, वो कैसी नई मार्केट्स को अपना डेवलप करती हैं। Supercharge growth and remake their business combining the tool and mindsets of startup with benefits of incumbency. मतलब बेसिकली ये वर्क करेगा आपके बिजनेसेस पे कि वो कैसे ऑपरेट करते हैं और कैसे आइडियाज ढूंढ के लाते हैं। तो बुक का नाम क्या है? From incremental to exponential. Author हो गए Alex Salkever, Ismail Amla and Vivek Wadhwa, ये तीन ऑथर हो गए। एंड पब्लिशिंग हाउस हुआ बैरेट कोहलर पब्लिशिंग हाउस। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे वाइल्ड एंड विलफुल। ये बुक है जो है wild and wilful and evocative collection of nature writing, किनके द्वारा? नेहा सिन्हा के द्वारा। लेफ्ट साइड पे आप जो ये पिक्चर देख रहे हैं एलिफेंट की, ये इसका कवर है एंड काफी अच्छा कवर लग रहा है। Wild and wilful टे an evocative collection of nature writing, किनके द्वारा? नेहा सिन्हा के द्वारा इस बुक को ऑथर किया गया। ठीक है, तो देखिए wild and wilful tale of 15 iconic Indian species, the new book authored by wild life conservative Neha Sinha के द्वारा लिखी गई। पब्लिश किसके द्वारा करी गई? हार्पर कॉलिंस के द्वारा। तीन चीज, wild and wilful the tales of iconic, the tales of 15 iconic Indian species, ये बुक का नाम रहेगा वाइल्ड एंड विलफुल, याद रखिएगा। Author Neha Sinha, alright, author है आपकी नेहा सिन्हा एंड जो आपके पब्लिशिंग हाउस रहेगा वो है हार्पर कॉलिंस। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे हैमनेट बुक की। और याद रखिएगा इस बुक ने ना books critic award for fiction को जीता। आई रिपीट, इस बुक ने books critic award for fiction category में इस बुक को अवार्ड मिला हैमनेट को। और ये हैमनेट बुक की जो ऑथर है वो है मैगी ओ फेरेल्स। ठीक है, आई रिपीट, इसके बारे में अगर हम तीन चीज जो देखेंगे, Irish British novelist Maggie Farrell author, novel का नाम रहेगा Hamnet. An imagined take on the death of Shakespeare's son from the bubonic plague has won the National Book Critics Circle Award 2020 for the fiction category. देखिए आपका अवार्ड कैटेगरी में भी आ गया कि अगर पूछा जाए कि National Book Critics Circle NBCC award 2020 का किस बुक को मिला या फिर किस ऑथर को मिला, तो वो है आपका हैमनेट नॉवल को मिला। एंड जो ऑथर का पूछा जाए तो मैगी ओ फेरल इनको मिला। ठीक है, इंपॉर्टेंट चीज है याद रखने की, हो जाएंगी ये तीन चीज कि इसमें आपको क्या क्या याद रखना है। मैगी ओ फेरल इनको क्या मिला है? National book critics circle award मिला है 2020 का। किस कैटेगरी में मिला? फिक्शन कैटेगरी में मिला है। आई रिपीट, किस कैटेगरी में मिला है? फिक्शन कैटेगरी में मिला है। ठीक है, किस नॉवेल के लिए मिला है? नॉवेल रहेगी हैमनेट। ठीक है, मैगी ओ फेरल को हैमनेट के लिए national book critics circle award मिला फॉर फिक्शन कैटेगरी।
ठीक है, ऑल राइट, तो देखते हैं। Every year at March National Book Critic Circle Award are given to honour literatures published in the United States में। छह कैटेगरीज में दिया जाता है, autobiography, biography, criticism, fiction, non fiction and poetry. अगर हम हेमनेट की बात करें, this novel explores the impact of Shakespeare son Hamlet's illness and death of his family. The novel has also won the United Kingdom's women prize for fiction. Alright, main चीज क्या है इसमें, आपको दो तीन चीज याद रखनी है मेन, कि Maggie O'Farrell, Hamnet, National Book Critic Circle Award, और इस बुक को क्या मिला है, the novel has also won the United Kingdom's women prize for fiction. Women prize for fiction United Kingdom का भी इस नॉवल को, हैमनेट को दिया गया। ऑलराइट, तो तीन चार क्वेश्चन हो गए, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मार्क करके चलिएगा। ठीक है, National Book Critics Circle Award fiction category में किनको मिला है, हो गया याद? ठीक है, चलिए नेक्स्ट। नेक्स्ट हम बात करेंगे name place animal and thing. I repeat, name place animal thing, ये एक बुक ऑथर की गई दरीबा लैंडम के द्वारा। आई रिपीट, दरीबा लैंडम के द्वारा बुक को पब्लिश किया गया जिसका नाम था name place animal thing, and ये इनकी डेब्यू बुक थी, मतलब ये इनकी पहली बुक थी। ठीक है, दरीबा लैंडम की ये पहली बुक थी name place animal and thing. Alright, तो दरीबा लैंडम की ये आपकी डेब्यू बुक थी जिसका नाम रहा नेम प्लेस एनिमल थिंग्स। ये क्या था, ठीक, और फिर इसके बाद क्या याद रखना है, publishing house Zubaan publishers private limited इसका नाम रहा पब्लिशिंग हाउस का। फिर इसके बारे में अगर हम पढ़ें कि it examines the boundary between the adult world and the world of child. The book take the book takes its name from beloved school game. Alright, name place animal things, हम स्कूल में एक छोटा गेम खेलते थे, जैसे नाम बताना आप उस पर एनिमल थिंग्स का लाइन मार के, याद आया? तो उसी से इसके इंस्पायर होके ये बुक का नाम रखा गया दरीबा लिंडम जी के द्वारा, कि जो क्या करता है, बाउंड्रीज के बारे में बताता है between adult world and the world of a child. इस बुक की ऑथर कौन रहेंगी? दरीबा लिंडम। बुक का नाम नेम प्लेस एनिमल थिंग्स, और जो इसके पब्लिशिंग हाउस है वो है जुबान पब्लिशर्स प्राइवेट लिमिटेड। ठीक है, याद रहेगा। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट और आज का सबसे इंपॉर्टेंट जो बुक रहने वाली है वो मलाला, आप याद होगा मलाला यूसुफी जी एक लेडी थी जो कि नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था उनको, वो पाकिस्तान से यूएस शिफ्ट हो गई थी, ठीक है, क्योंकि इनको पढ़ने नहीं दिया जा रहा था, क्योंकि ये पढ़ाई करती थी तब, तो इन पे गोलियां भी चली थी। तो आपको याद होगा Malala, I am Malala the story of the girl, याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी। I am Malala करके बुक रिलीज की गई, ऑथर कौन है इनकी, वो मलाला खुद ही हैं, ठीक है।
तो ये चीज़ याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिख देता हूं मैं इसको कि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कैटेगरी में डाल के चलिएगा इसको, इसी बुक के पूछे जाने के सबसे ज़्यादा चांस है। I am Malala, question क्या आएगा कि मलाला यूसुफी के द्वारा जो बुक ऑथर की गई उसका नाम बताए, वो है I am Malala the story of the girl, या फिर उल्टा भी पूछा जा सकता है I am Malala करके जो बुक ऑथर की गई उनकी बायोग्राफी है वो किन के द्वारा की गई है, वो है आपका मलाला यूसुफी के द्वारा। ऑल राइट, तो फ्रेंड्स ये थी हमारी वीडियो। अगर आपको आज हमारी वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने को मिला है तो जल्दी से जाइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को लाइक कर दें। और फ्रेंड्स अगर आपको हमारे कंटेंट से रिलेटेड या फिर हमारे कोई ऐप से इशू आ रहा है, कोई भी आप आपको प्रॉब्लम है, तो आप हमारी जीमेल आईडी जो कि है support at the rate of affairs cloud dot com या फिर हमारा नंबर nine six double seven triple three eight six two पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एंड हमारी टीम जल्दी से जल्दी आपके इशू को रिजॉल्व करने में आपकी सहायता करेगी। So take care.